हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Modern Study में। मैं Arsad Khan आज आपको BA 1st year के geography के नोट्स देने वाला हूं, जो कि आपके सेकंड पेपर के नोट्स हैं। इस पर ऑलरेडी हमने सात वीडियो बना दिया है, हमारी आज की आठवीं वीडियो है। तो इससे पहले के वीडियोज़ अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जा करके पहले वो वीडियोज़ देख लीजिए। चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। जो हमारा आज का टॉपिक है वो है थारू जनजाति के निवास, उनकी अर्थव्यवस्था और उनके समाज के बारे में बात करना है। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जब जनजातियां जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हर ईयर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। इस जो ये टॉपिक है ना, इसमें कई सारी जनजातियां आती हैं जो जनजातियों के बारे में। तो इसमें सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट जो जनजाति है वो आती है थारू जनजाति। ये क्वेश्चन 2003, 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18 लगातार रिपीटेड 2012 से ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके इस जो exams आने वाले हैं एक जुलाई से, आपके एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। तो चलिए जानते हैं आखिर थारू जनजाति का निवास, अर्थव्यवस्था और समाज कैसा है। तो अगर थारू जनजाति की हम बात करें तो उत्तर प्रदेश एवं नेपाल के तराई क्षेत्रों में निवास करने वाली जनजातियों को थारू के नाम से पुकारा जाता है। क्या समझे आप कि उत्तर प्रदेश और नेपाल का जो तराई क्षेत्र है ना, वहां पर जो जनजातियां रहती हैं उनको थारू जनजाति के नाम से पुकारा जाता है। अगर हम बात करें पहाड़ी भाषा की, तो पहाड़ी भाषा में थरना का अर्थ होता है विचरण करने वाला, और इसी शब्द का बदला हुआ रूप थारू भी हो सकता है, क्योंकि ये भी क्योंकि ये भी लोग भी क्या करते थे, पहले बहुत घुमक्कड़ जीवन व्यतीत करते थे, तो घूमते रहते थे एक जगह से दूसरे जगह तक विचरण करते रहते थे, तो हो सकता है कि इस वजह से भी इनका नाम थारू पड़ गया हो। और कुछ लोग इस पर अपना विचार व्यक्त करते हुए कहते हैं कि थारू शब्द की उत्पत्ति दारू यानी कि शराब से हुआ है, क्योंकि थारू लोग पीने के काफ़ी प्रवीण होते हैं और बहुत ज़्यादा हद तक ये पिया करते हैं, इस वजह से भी हो सकता है इनका नाम थारू पड़ा हो, इनके दारू पीने की वजह से। तो ये था थोड़ा सा सामान्य परिचय थारू के बारे में। जब भी आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आपको सबसे पहले थोड़ा सा सामान्य परिचय चार छः लाइन आठ लाइन देना होगा। इसके बाद आपको जो क्वेश्चन में पूछा हुआ है, क्या पूछा है क्वेश्चन में कि थारू के निवास, अर्थव्यवस्था और समाज का वर्णन करो। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके निवास क्षेत्र की। तो थारू जो है वो उत्तर प्रदेश तथा निकटवर्ती बिहार के तराई क्षेत्रों में पाए जाते हैं तथा नेपाल के भी तराई क्षेत्रों में बसे होते हैं, यानी कि जितने तराई के क्षेत्र हैं ना वहां पर इन थारुओं का विस्तार है, थारुओं का निवास स्थान है। इनकी जो सबसे ज़्यादा संख्या है वो कुमायूं तराई और बोक्सर तराई और नेपाल की सीमा तथा गोरखपुर के बीच स्थित तराई क्षेत्रों में मिलती है। यानी कि जितने भी तराई क्षेत्र हैं आपके नेपाल से कनेक्टेड जितने भी एरियाज हैं वहाँ पर जितने भी तराई क्षेत्र हैं वहाँ पर ज़्यादातर थारुओं का प्रभाव रहता है, थारू पाए जाते हैं। तो ये तीन जगह है जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पाए जाते हैं, कुमायूं, बोक्सर और जो है नेपाल और गोरखपुर के बीच जो स्थित क्षेत्र है।
इसके बाद अगर बात कर लें इनकी अर्थव्यवस्था की, कि हमने बात किया निवास के बारे में कि वो रहते कहाँ हैं, कैसे रहते हैं। अब बात कर लेते हैं इनके अर्थव्यवस्था की। तो अर्थव्यवस्था यानी कि इनकी पैसे, इनकी आमदनी कैसे होती है। तो थारू लोगों का जो मूलतः व्यवसाय है, मेन रूप से उनका व्यवसाय क्या है, कृषि है। तराई के जंगलों को साफ करके उसको उर्वर जो भूमि है वहाँ पर वो धान, मक्का, गन्ना, साग सब्जी और गेहूं की कृषि किया करते हैं। यानी कि ये लोग काफ़ी मेहनती भी होते हैं। तो तराई के जो जंगल है उनको साफ करते हैं, जहाँ पर इनको दिखता है कि वहाँ पर उर्वरा भूमि है, वहाँ पर जो है वो कुछ चीज़ें उगा सकते हैं, तो वहाँ पर वो धान, मक्का, गन्ना, साग सब्जी और गेहूँ की कृषि करते हैं। इनके जो गांव होते हैं ना, इनके गांव के चतुर्दिक खेत फैले होते हैं। चतुर्दिक यानी कि गांव बीच में रहता है और चारों तरफ खेत फैले होते हैं, जो जहां पर ये काम करते हैं, फसल उगाते हैं। ये कृषि कार्य में बहुत ज़्यादा व्यस्त रहा करते हैं। इनकी लाइफ के ज़्यादा काम वो क्या करते हैं, कृषि ही करते हैं। अब कृषि के अलावा जो कुछ कार्य हैं, तो कृषि कार्य के अलावा ये मछली भी पकड़ा करते हैं, उनको बेचा करते हैं, उनको खाया भी करते हैं, पंछी पकड़ते हैं, सुअर, हिरन, खरगोश आदि इन चीज़ों का भी शिकार करते हैं और जड़ी बूटियां भी इकट्ठा करते हैं, उनको बेचते हैं, फल तोड़ते हैं, ये आदि ये सारे कार्य भी वो किया करते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इसके अलावा टोकरी भी बनाते हैं, मिट्टी के बर्तन हो गया, रस्सी, जाल हो गया मछली मारने के लिए, चटाइयाँ, वाद्य यंत्र जो बजाने वाले यंत्र होते हैं, इन सब चीज़ों को भी ये बनाते हैं और इससे भी इनकी अर्थव्यवस्था काफ़ी जो है हेल्पफुल। ये सारे फैक्टर हैं जो इनकी अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाते हैं और यहीं से इनकी आमदनी का यही सब स्रोत है, कृषि और कृषि से रिलेटेड कुछ चीज़ें जैसे कि मछली पकड़ना, पंछी पकड़ना, शिकार करना, जड़ी बूटियाँ बनाना, फल फूल तोड़ना, यही सारी चीज़ें इनके अर्थव्यवस्था का मेन स्वरूप है। और इसके बाद बात कर लेते हैं इनके समाज के बारे में कि थारुओं का आखिर समाज कैसा है, सामाजिक व्यवस्था कैसी है, सामाजिक मान्यता कैसी है। तो थारुओं के सामाजिक व्यवस्था इनकी ऐतिहासिक विरासत एवं भौगोलिक परिवेश के कारण मैदानी भागों से बिल्कुल अलग है। यानी कि थारुओं की जो सामाजिक व्यवस्था है ना, वो अगर आमतौर पर मैदानी भागों को देखा जाए तो उससे बिल्कुल अलग देखा जाता है। ऐतिहासिक विरासत है और ये भौगोलिक परिवेश के कारण यहाँ पर ऐसा देखा जाता है। इनके जीवन यापन का जो ढंग है ना, वो कृषक वर्ग जैसा है। जैसा कि एक कृषक वर्ग रहता है ना, इनके जीवन यापन का ढंग ठीक उसी तरह से है। लेकिन आंतरिक सामाजिक जो व्यवस्था है उसमें स्त्री प्रधान समाज है। यानी कि जो आंतरिक अगर अंदर से देखा जाए इस समाज को तो ये जो है ये समाज स्त्री प्रधान समाज है, यानी कि स्त्रियों की ही प्रधानता रहती है, मुखिया स्त्रियां ही रहती हैं। इनकी स्त्रियां अपने आप को रानी और अपने पुरुष को सेवक या सिपाही की तरह समझा करती हैं। तो यह है समाज की कुछ व्यवस्थाएं। आइए और भी आगे देखते हैं कि इनके समाज में क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं।
जो इनके ऐतिहासिक विरासत से जुड़ा हुआ रिवाज लगता है, जो खुद को रानी और अपने पुरुष को अपने को सेवक या जो है सिपाही समझा करती है, तो ये इनके ऐतिहासिक विरासत से जुड़ा हुआ है, सदियों से यही चला आ रहा है इनके समाज में। विवाह की अगर बात करें तो विवाह लड़का और लड़की की सहमति के बाद ही तय होता है। लड़के के पिता जो हैं वो लड़की के घर प्रस्ताव लेकर जाते हैं और अगर आपसी सहमति होती है, दोनों एक दूसरे से सहमति होते हैं, तो उसके बाद लड़की के लिए आभूषण आदि देने के लिए लड़का लड़के का जो पिता होता है वो पैसा देता है कि वो जा कर के आभूषण खरीद सकें। विवाह के बाद लड़की जो है एक दिन के लिए ससुराल आती है और फिर वापस वो अपने घर चली जाती है और तीन महीने के बाद फिर उसकी विदाई होती है, जो कि संपन्न रूप से एक शादी का स्वरूप होता है। इसमें अगर बात करें तो प्रारंभिक रूप से ही यौन संबंध की स्वतंत्रता होती है, यानी कि इसमें कोई बाउंडेशन नहीं होता है। शुरुआत से ही इनमें यौन संबंध की जो स्वतंत्रता पाई जाती है। इसमें पत्नी तलाक की प्रथा भी काफ़ी प्रचलित है, यानी कि इसमें पति तलाक नहीं देता है, क्योंकि जो है ये स्त्री प्रधान समाज है, तो यहाँ पर तलाक में पत्नी तलाक प्रथा काफ़ी जो है फेमस है, पत्नी तलाक प्रथा भी इसमें देखा गया है। सभी अगर संस्कारों की बात करें तो सभी जितने भी संस्कार हैं वो हिंदू ढंग से ही संपादित किए जाते हैं, यानी सारे जो संस्कार हैं, जो जीने का ढंग है, वो सब हिंदू समाज की तरह ही होते हैं। इसमें जादू टोना को पर्याप्त मान्यता दिया गया है, जो थारू जनजाति है इसमें जादू टोना को काफ़ी महत्व दिया गया है। और इसमें धार्मिक अनुष्ठानों के समय मांस और मदिरा का खुलकर प्रयोग करते हैं, यानी कि धार्मिक अनुष्ठान के समय अगर हम हिंदू समाज की बात करें तो थोड़ा सा रुकावट होता है मांस का, बट यहाँ पर अगर थारू समाज की बात करें तो यहाँ पर जब धार्मिक कोई अनुष्ठान होता है तो उस समय मांस और मदिरा का ये पूरी तरह से खुलकर यूज करते हैं, प्रयोग करते हैं। ये अपने में मस्त रहने वाले लोग होते हैं। ये जो है अपने आप को सूर्यवंशी राजपूत बताते हैं, यानी कि अपने आप को सूर्यवंशी राजपूत मानते हैं और राम और सीता को अपना आराध्य मानते हैं और उनकी पूजा करते हैं। अगर हम फेस्टिवल्स की बात करें कि ये कौन से फेस्टिवल को मनाते हैं, कौन से फेस्टिवल में इनका ज़्यादा रुचि है, तो फेस्टिवल आपका हो गया होली, दिवाली और रामनवमी। ये तीन त्यौहार ये काफ़ी धूमधाम से मनाया करते हैं। बहुधा अगर देखा जाए मेन रूप से बहुत सारे जो थारुओं का परिवार है वो संयुक्त परिवार होता है, यानी कि एक साथ मिल करके माँ बाप भाई बहन सब एक साथ मिल करके संयुक्त परिवार के रूप में रहते हैं। लेकिन अगर मुखिया की बात की जाए, प्रधानता की बात की जाए, तो प्रधानता उसमें स्त्रियों की ही होती है। तो इस तरह से कुछ होता है थारुओं का सामाजिक परिवेश। तो इस तरह से हमने देखा जो क्वेश्चन में हमसे पूछा गया था, सबसे पहले क्या पूछा गया था आपसे क्वेश्चन में कि आखिर जो है थारुओं की जनजाति का निवास स्थान क्या है, उनकी अर्थव्यवस्था और उनका समाज कैसा है। तो निवास स्थान के बारे में हमने आपसे बात किया कि वो कहाँ कहाँ कौन कौन से क्षेत्रों में बसते हैं, किन क्षेत्रों में उनकी जो है काफ़ी ज़्यादा हद तक उनकी संख्या पाई गई है। और इसके बाद हमने बात किया कि इनकी अर्थव्यवस्था कैसी है, ये कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो इनकी अर्थव्यवस्था को मदद देते हैं, वो कौन-कौन से काम करते हैं, कौन-कौन से फील्ड में वो काम करते हैं, किन चीज़ों से वो और भी अपने आर्थिक जो है अपने आपको आर्थिक रूप से मजबूत बनाते हैं, कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिसका वो यूज किया करते हैं।
तो ये सारी चीज़ें हमने क्लियर किया कि कृषि के अलावा और कौन-कौन से वो काम करते हैं, पशुपालन करते हैं, मछली पकड़ने का काम करते हैं, शिकार करते हैं और भी तमाम सारे मिट्टी के बर्तन, टोकरी, ये सब चीज़ें बनाते हैं जिससे इनकी अर्थव्यवस्था को सपोर्ट मिलता है। समाज के बारे में भी आप हमने आपको डिटेल से बताया कि किस तरह से थारुओं का समाज है, कौन किसकी प्रधानता होती है, किस तरह से सामाजिक व्यवहार होते हैं, शादी विवाह सारी चीज़ें जो है किस तरह से उनका रिवाज है, विरासत किस चीज़ को मानते हैं, किस कौन से संस्कारों का ढंग है, सारा चीज़ हमने आपसे इसमें डिस्कस किया हुआ है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको इसमें कुछ इन्फॉर्मेटिव दिख रहा हो जो कि आपके फ्रेंड्स को भी इसमें ज़रूरी है तो आप इसको शेयर भी कर सकते हैं ताकि उनको भी इससे हेल्प हो सके और वो भी अपने एग्जाम में अच्छे मार्क्स ला सकें। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आपको हर चैप्टर का Pdf डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगा। आप डिस्क्रिप्शन लिंक में दिए गए लिंक पे क्लिक कीजिए और Pdf डाउनलोड करके अच्छे से आप अपनी पढ़ाई को और भी इफेक्टिव बना सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।